मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल जीलों के लिए मशूर है 18 लाख की आबादी वाला भोपाल शहर मध्य प्रदेश का दूसरा बड़ा शहर है भोपाल नगर निगम ने आधुनिक टॉलेट्स का निर्मान किया और शहर को खुले में शौच से मुक्त किया रहवासियों द्वारा पहले से ही अलग किये गए गीले और सूखे कच्रे को भोपाल नगर निगम के वाहन नियमित रूप से डोर टू डोर जाकर कच्रे का संग्रहन करते हैं लाखों की आबादी वाले भोपाल शहर की सड़कों को स्वच्छ रखने के लिए प्रशासन, कर्मचारी और आधुनिक सफाई वाहन रोजाना दिन में दो बार सड़कों और चौराहों की सफाई करते हैं भोपाल नगर निगम द्वारा संग्रहित गीले कच्रे से खाद का निर्मान होता है गीले कच्रे को बायो मेथनेशन गैस प्लांट में प्रोसेस कर बिजली और बायो गैस बनाई जाती है यहां 300 किलो वाट तक बिजली बनाई जाती है जिसका उप्योग आसपास लगने वाले हाट बाजार में किया जाता है और बायो गैस का उप्योग कोकिंग गैस के रूप में किया जाता है भोपाल नगर निगम का प्लास्टिक संग्रहन केंद्र प्लास्टिक को अलग-अलग कर उसे यहां के रैग पिकर्स की मदद से रिसाइकल, रिड्यूस और रियूस करने का अध्भुत कार्य कर रहा है पोपाल के पास है प्लास्टिक संग्रहन केंद्र का आधुनिक मॉडल भोपाल का सॉलिड वेस्ट डंपियाड जो की लगभग 36 एकड एरिया में था उसे जीरो वेस्ट पद्दती से कम किया गया और लगभग 21 एकड डंपियाड को वापस सामाने भूमी में बदलने का लक्ष रखा गया यहां आने वाले कच्रे को प्रोसेस करके कमपोस्ट से खाद बनाई जाती है और बचे हुए कच्रे को उद्द्योगों को वेस्ट से एनरजी बनाने के लिए दे दिया जाता है भोपाल की जीलें यहां के निवासी और पर्यटकों के मनुरंजन और आकर्शन का केंद्र हैं इनकी स्वच्चता को बरकरार रखने के लिए ट्रैश स्किमर की मदद से नियमित सफाई की जाती है प्रशासन ने सामाजिक संस्थानों के साथ मिलकर जन भागिदारी के लिए कई जागरूखता अभियान और कारिक्रम चलाए जिन में बर्तन बैंक कारिक्रम के तहत डिस्पोजल को कम किया गया और वेस्ट कपड़े से थालियां बना कर पॉलिथीन के उपियोग को कम किया गया एक विशेश प्रकार के प्रयोग के अंतरगत सोसाइटीज में जैविक खाद यूनिट लगाई गई और कचरा संग्रहन के लिए डस्ट बिन रखे गई निगम कर्मचारी नियमित रूप से इनका कचरा जैविक खाद यूनिट में डालते हैं और खाद बनाते हैं इस जैविक खाद को आसपास के पेड़ पौधों में डाला जाता है भोपाल शहर के सौंदर्य करण के लिए प्रमुख रास्तों और चौराहों को पेंट किया गया एवं नियमित रूप से यहां सफाई की जाती है साथ ही बस्तियों यानि स्लम की स्वच्चता पर भी विशेश रूप से ध्यान दिया गया है दिन रात भोपाल को स्वच्च बनाने में जुटे समस्त सफाई कर्मचारियों और उनके परिवारों के स्वास्त का प्रशासन और सामाजिक संस्थाएं विशेश ध्यान रखती है नियमित रूप से हेल्थ चेकप कैम्प लगाकर बहतर स्वास्ते सुविधाएं उपलब्ध कराई जाती है स्वच्च भारत ही स्वस्थ भारत है, समर्थ भारत है और सम्रिध भारत है इसी सत्य का उत्सव मना रही है भोपाल शहर की उपलब्धिया